So hello guys welcome back to Riyansh Dreams channel. So guys आज ये हमारी चैनल की आखिरी वीडियो होने वाली है, क्योंकि यार कुछ लोगों की वजह से कंट्रोवर्सी हो रही है। तो गाइस मैंने आप लोगों को पहले भी अपडेट दे चुका हूँ कि हमारे एक बारी न्यूज़पेपर पे आर्टिकल आया था। सॉरी एक बारी क्या बहुत बारी आया था। तो इस चीज़ को लेके कुछ लोगों को मिस्टेक हो रही थी तो मैंने वो चीज़ भी सॉर्ट आउट करा दी थी। चलो चलो मैंने सोचा कि मिस्टेक हो जाती है। तो अभी मुझे रिसेंटली पता चला है कि यार कुछ लोग हैं अभी भी जो इस चीज़ की लेके कंट्रोवर्सी कर रहे हैं, अपनी इतनी गंदी मानसिकता रख रहे हैं। तो भाई मैंने कभी भी ये चीज़ें एक्सेप्ट नहीं की थी कि कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इतनी गंदी मानसिकता रखते होंगे। तो भाई मुझे पता चल गया कि कुछ लोगों ने, देखो यार सीधी सी बात है, कहने वाला कह देता, सुनने वाला सुन लेता, जिसको बताना तो बेचारा बता ही देता। तो भाई मेरे को भी किसी ने बता दिया, जिसके पास किसी ने बोला होगा कि रोहित के पास पैसा रखा है, रोहित के पास तो पैसा है। तो भाई मैं क्लियर, मेरे को तो समझ में कुछ भी नहीं आ रहा कि यार लोग न जाने यार अनपढ़ है या फिर ऐसी उनकी सोच है या उनका दिमाग घोड़े की तरह दौड़ता है, मेरे को ये सब चीज़ें कुछ भी नहीं पता। बट यार इतना है कि जब साफ साफ आर्टिकल में दे रखा है कि भाई ये सब चीज़ें जो भी थी, मेरे को ध्यान भी नहीं है, आप लोगों को पता होगा जिन जिन लोगों ने न्यूज़पेपर का आर्टिकल दे रखा। तो भाई जो परसों रिसेंटली नेपाल वाला आया था, अंकिता तोमर जी वाला, उसमें भी यार लो, कुछ लोग भयंकर वो बातें बना रहे कि रोहित के पास पैसा है। भाई मेरे को तो समझ में ये भी नहीं आ रहा मैं क्लियर कैसे कर दूँ इन लोगों को जब मेरे पे पैसा ही नहीं है, प्रूफ भी कहाँ से दूँ जब न्यूज़पेपर पे इतना साफ साफ आर्टिकल दे रखा, उसके बावजूद भी यार लोगों को पता नहीं क्या मिस्टेक हो रही है, ब्लेम डालने की लोगों को आदत होती है। तो भाई मैंने सीधी सी बात है ये सोच लिया, अब जितने भी अभियान थे, जितने भी मुहिमें थी, सारे बंद करवा दिए हैं। अब यहाँ पे कोई भी मुहिम अभियान सारी जितने भी हमारी थी, और मैं वीडियो के माध्यम से वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यार मुझे दुख इस चीज़ का है कि बहुत से जो लोग थे यार जिनको सही में मदद की ज़रूरत थी, उन बेचारों ने यार मेरे से रिक्वेस्ट की थी, होप रखी थी कि यार हम आके कुछ ना कुछ उनकी मदद करेंगे। सो भाई यार मैं दिल से उन भाई लोगों से यार कसम से मुझे इस चीज़ का दुख है भाई यार, मैंने सही में बताऊँ मैंने कभी ये चीज़ें एक्सेप्ट नहीं करी थी कि यार हमारे जो शुरुआती दौर है वो इससे एक बड़े लेवल पे जाएगा। सो यार मेरा भी दिल वैसा है भाई, मैं सीधी से बताऊँ मैं भी नॉर्मल फैमिली से हूँ, बट मुझे भी ये चीज़ें मैं समझता हूँ इस चीज़ को। तो भाई मैं आप लोगों से दिल से माफ़ी मांगना चाहूँगा जिन भाई लोगों ने, जिन परिवार लोगों ने आ, मेरे से होप रखी थी या हमसे रिक्वेस्ट करी थी कि हम आके उनकी मदद करेंगे। सो स्पेशली दिल से मैं उन लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूँ यार, कसम से मेरे को भी इस चीज़ का दुख है कि हम यार असमर्थ हो रहे इस चीज़ को लेके। तो भाई मैं आपको सारी अपडेट दे देता हूँ अभी। तो जितनी भी अब नंदगांव में या हमारे क्षेत्र में लोकल एरिया में जितनी भी गायें मरेगी तो भाई अब वो गायें माँ भी बेचारी उठाई नहीं जाएगी। तो अभी तक तो उठा रहे थे हम। और दूसरा भी जो रिसेंट अभी जस्ट केस आया था, दो आया था, एक तो बाघ ने अटैक करके मार रखा नंदगांव में, दूसरा एक गाय है प्रेग्नेंट गाय थी, उनका बछड़ा हो रखा, वो सारे सॉर्ट आउट करा दिए हैं। जो गाय रिसेंटली मारा था बाघ ने, उस गाय माँ को तो हम खेत में दफना रहे हैं और गाय प्रेग्नेंट गाय थी, उस गाय को वो हमारे लोकल एरिया के गोविंद सिंह खरोला जी तो उनके द्वारा वो उस गाय को लेके चले गए अपने घर पे, वो पालेंगे। अब ये केस यहाँ तक, इसके बाद जितने भी केसेस आएँगे वो हमारे हाथ में नहीं होंगे। अगर कोई भी गाय माँ सड़कों पे मरती है तो भाई हमने अभियान बंद करा दिया है, कोई भी गाय माँ उठाई नहीं जाएगी। अब जिसको उठाना हुआ अपने खर्चे पे उठाएगा। तो मैं सभी लोगों को अपडेट दे रहा हूँ, क्योंकि यार मैं नहीं चाहता कल के दिन मैं भी नॉर्मल फैमिली से हूँ भाई, कोई मेरे मम्मी पापा को लेके मेरे से कंट्रोवर्सी करे या इस चीज़ के लिए मेरे से मेरे पीठ पीछे इस चीज़ के लिए बातें बनाए, तो इसलिए भाई मैंने ये सब चीज़ें सॉर्ट आउट कर दी है। और जिन भाई लोगों को लगता है कि जिन लोगों ने मेरे पर ट्रस्ट किया था, मेरे को मोटिवेट किया था, उन लोगों के लिए मैं अपडेट देना चाहता हूँ कि भाई जितने भी ये मुहिम है ये सिर्फ़ और सिर्फ हमारे लोकल एरिया की हमने बंद करवा रखी है। और जो मुहिमें चलेगी हो सकता है कि आने वाले टाइम पे हरियाणा में चले या हिमाचल में चले, क्योंकि वहाँ से हमें बहुत सारी मदद मिली है। तो अभी तो एक दो महीने के लिए सब बंद करवाना पड़ेगा, उसके बाद जितनी जल्दी हो सके तो हम या तो हरियाणा से शुरुआत करेंगे या तो अपने हिमाचल प्रदेश से शुरुआत करेंगे। सो भाई मैं सभी के लिए नहीं कह रहा हूँ, कोई इस चीज़ को व्यक्तिगत मत लेना। और सबसे बड़ी बात तो मुझे यहाँ पे ये लगी, जो लोग गाय अभियान को व्यक्तिगत ले रहे थे, जो ले लोग ये सोच रहे थे कि ये हमारी जिम्मेवारी है, तो उन लोगों के लिए एक और अच्छी बात है, क्योंकि अगर मैं नहीं चाहता यार भगवान के दया से कभी किसी के घर के आगे कोई गाय मरे या किसी के रास्ते के आगे गाय मरे या किसी की दुकान के आगे गाय मरे। तो अभी तक तो ये था कि उठवा दे देते और लोग किसी को गाय के मरने पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, किसी को कोई दिक्कत नहीं होती थी, लेकिन अब दिक्कत होगी। क्यों? क्योंकि अगर किसी के घर के आगे कोई गाय मरेगी तो यार हर कोई व्यक्ति इस चीज़ को वो व्यक्तिगत नहीं लेगा, और किसी के गांव के आगे या घर के आगे मरेगी तो रिसेंट यार अगर बॉडी नहीं उठाई जाएगी तो एक हफ्ते में बदबू तो आएगी ना, तो सभी लोगों को दिक्कत होगी। इस इस चीज़ को लेके लोग अब ऑब्जेक्शन भी उठाएंगे। तो हो सकता है यार नेता लोग जितने भी ये चीज़ें व्यक्तिगत ले रहे थे, कुछ लोग भी व्यक्तिगत ले रहे थे, वो इस चीज़ को व्यक्तिगत ना लेंगे और हमारी गाय माँ का समाधान निकल सकता है। क्योंकि अब जब सारे लोग परेशान होंगे तो सारे लोग नेताओं को फोर्स करेंगे इस चीज़ को लेके, और हमारी गाय माँ का समाधान भी मुझे जहाँ तक लगता है अब हो सकता है, क्योंकि इससे पहले सारे लोग व्यक्तिगत इस चीज़ को ले रहे थे। सो सभी लोगों का धन्यवाद, जिन भाई लोगों ने मेरा साथ दिया, जिन भाई लोगों ने मेरे पे ट्रस्ट किया, जिन भाई लोगों ने मेरे को इतना मोटिवेट किया। सो और माफ़ी मांगना चाहता हूँ मैं एक बार फिर से उन भाई लोगों से यार, जिन लोगों ने यार मेरे पे होप रखी थी कि हम कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे उनके लिए। सो स्पेशली उन सभी भाई लोगों का धन्यवाद, और उन सभी भाइयों से मैं माफ़ी भी मांगना चाहूँगा यार जिन लोगों ने होप रखी थी। सो आप सभी लोगों का धन्यवाद। और आज के बाद जितनी भी मुहिमें थी और ये अभियान थे सारे बंद करवा दिए गए हैं। सो मैं सभी के लिए ये सब चीज़ें नहीं कह रहा हूँ, कुछ दो चार लोग हैं जिनकी वजह से मुझे ये सब चीज़ें रोकनी पड़ रही है। सो आप सभी लोगों का धन्यवाद।